भारी भरकम तनख्वाहें ले दे करके ऐसे स्टाफ को इस स्कूल ऑफ आर्ट पे थोपा गया है जिनका इस स्कूल ऑफ आर्ट के किसी भी बेसिक डिसिप्लिन से कोई लेना देना नहीं है। क्या राज्य सरकार का या हमारी, हमारा पैसे का दुरुपयोग नहीं है? विद्यार्थी केवल छोटी सी चीज़ चाह रहे हैं कि उनको एक प्रोफेशनल फैकल्टी दी जाए जो मेडिकल में या इंजीनियरिंग में या और जो जितने भी टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं उन सब में आप देते हैं, तो हमारे, हमें इससे अलग क्यों किया जा रहा है?
Citylive Dialogues में मैं पूर्णिमा कौल आपका स्वागत करती हूँ। आज हमारी चर्चा का विषय है राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट में होने वाले और भविष्य में आने वाले कलाकारों के साथ हो रहे अन्याय और उसकी दुर्दशा के बारे में हम चर्चा करेंगे। आज हमारी चर्चा का विषय रहेगा राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट में कला और कलाकारों के, वुड बी कलाकारों के प्रति हो रहे अन्याय के बारे में हम चर्चा करेंगे। आप सभी जानते हैं कि कोई भी सभ्य समाज कला विहीन नहीं हो सकता। कला के बिना हम किसी अच्छे समाज की कल्पना भी नहीं कर सकते और कोई भी देश उसकी संस्कृति और कला की वजह से जाना जाता है। विदेशी पर्यटक यहाँ के मॉल देखने नहीं आता, यहाँ की कला और संस्कृति को जानने के लिए आता है। और अभी सौभाग्यवश हमारे को हेरिटेज का ओहदा भी मिल चुका है। तो ऐसे में इसी शहर में, इस शहर की नाक के नीचे कला और कलाकारों के प्रति इस अन्याय को समझा नहीं जा सकता। आज इसी बात पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं विद्यासागर जी उपाध्याय। ये वहाँ के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट रह चुके हैं और शुरू से 1978 से लेके राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट के साथ जुड़े हैं, तो ये वहाँ की सारी in in and out stories जानते हैं। सोहन लाल जी जाखड़ हैं, ये वहाँ के पास आउट हैं और हमारे साथ हैं लाखन जाट जी, ये भी वहाँ के पास आउट हैं, इसलिए ये ओल्ड स्टूडेंट्स हैं वहाँ के, वहाँ की कुछ पुराने समय के बारे में हमें बता सकेंगे। और दो वर्तमान समय में भी जो स्टूडेंट्स हैं, हिम्मत गायरी एंड राकेश, ये दो हमारे साथ हैं, ये MFA और BFA के स्टूडेंट्स हैं। तो आज इनके साथ हम चर्चा करेंगे।
सबसे पहले विद्यासागर उपाध्याय जी से बात करते हैं कि पहले जो राजा महाराजाओं का संरक्षण मिला हुआ था madarsa a hunari, और madarsa a hunari से लेके आज तक का राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट का जो सफ़र है उसमें इन्होंने अपनी आंखों से बहुत कुछ देखा है। तो इनसे जानते हैं कि उस समय और आज के बीच में ये स्थिति आई क्यों और कैसे।
madarsa a hunari अठारह सौ सत्तावन में सवाई राम सिंह जी ने राजस्थान की कलाओं और हस्तकलाओं को संरक्षण और प्रशिक्षण देने के लिए स्थापित किया। पुरानी बिल्डिंग जो राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट के नाम से या maharaja school of art के नाम से जानी जाती है, वहाँ इसको कालांतर में स्थान, स्थानांतरित किया और आरंभ में ये महाराजा स्कूल ऑफ आर्ट था जो स्वतंत्रता के पश्चात इसे राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट नाम दिया गया। और राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट का जो एक उसका जो जो संरक्षण या उसको जो चलाने के लिए जो एक मार्गदर्शन देने के लिए जो है उस प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन को इस संस्थान को चलाने के लिए दिया गया। परंतु इसका स्टाफ जो है वो अपना स्वतंत्र अस्तित्व रखता था, न कि प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन के स्टाफ से। यहाँ जो भी अनिल बोरदिया जी ने इस संस्थान को पुनर्जीवित करने के लिए तीन व्याख्याताओं की नियुक्ति सबसे पहले की और प्राचार्य का पद सृजित किया। उसी क्रम में धीरे-धीरे यहाँ से प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन से कॉलेज एजुकेशन में और स्कूल से कॉलेज का दर्जा देने के लिए विद्यार्थियों को एक आंदोलन करना पड़ा और उस आंदोलन के तहत इसे निदेशक कॉलेज एजुकेशन और आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट के अधीन इसको दिया गया। तब विद्यार्थियों ने BFA कोर्सेज की डिमांड की, फाइन आर्ट की डिग्री की और Rajasthan university में आज ये एक महाविद्यालय, संबद्ध महाविद्यालय BFA MFA कोर्स चला रहा है, जहां के व्याख्याताओं की क्वालिफिकेशन अन्य कॉलेज के व्याख्याताओं से भिन्न है, जो यूजीसी के नॉर्म्स को फुलफिल करता हो, जो Rajasthan university ने अपने BFA MFA कोर्सेज को पढ़ाने के लिए जो प्राध्यापकों की जो क्वालिफिकेशन दी है, उसी क्वालिफिकेशन के तहत ही राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट में व्याख्याताओं की नियुक्ति होनी चाहिए।
ए, अभी जो वर्तमान में विद्यार्थी हैं, हिम्मत से बात करते हैं और वैसे तो इनकी मांगे बिल्कुल जायज़ हैं। ये क्या चाहते हैं? सिर्फ एक कला का माहौल।
हमारी जो डिग्री है वो एक प्रोफेशनल डिग्री है और हम हमारे जो टीचर अभी जो पढ़ा रहे हैं वर्तमान में वो नॉन प्रोफेशनल है। तो हम ये चाहते हैं कि हमें प्रोफेशनल फैकल्टी मिले।
देश में जितने भी आर्ट स्कूल्स हैं वो सारे ए आई सी टी से एफिलेटेड हैं। ये ही एकमात्र कॉलेज है जिसको कॉलेज एजुकेशन के अंडर में है और उन्होंने अपने कुछ निजी स्वार्थों की वजह से अप्रोच वाले लोगों को यहाँ पे नॉन जो ह्यूमैनिटीज़ के टीचर्स हैं उनका यहाँ पे वो ट्रांसफ़र कर रहे हैं और स्टूडेंट्स के भविष्य के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ किया जा रहा है ये। और ये सिर्फ स्टूडेंट्स का ही इश्यू नहीं है, एक्चुअली ये राजस्थान की जो आर्ट सीन है एक तरह से उसका इश्यू अपन दूसरी स्टेट से कंपेयर करें तो सारे आर्ट्स स्टेट्स हैं उनमें बहुत अच्छे आर्ट स्कूल्स हैं, वहाँ के प्रिंसिपल्स हैं जो वो फाइन आर्ट्स के एक्सपर्ट्स होते हैं, टीचर्स हैं। तो कहीं ना कहीं जो राजस्थान का आर्ट सीन है वो नेशनल लेवल पे पिछड़ता जा रहा है। आज आप देखिए तो कंटेम्प्रेरी आर्ट की बात करें तो राजस्थान से गिने चुने आर्टिस्ट हैं जो नेशनल लेवल पे कहीं रिप्रेजेंट करते हैं राजस्थान को। जबकि आप केरला स्टेट की, महाराष्ट्र का देखिए, यूपी के आर्टिस्टों को देखिए, नेशनल लेवल पे बहुत सारे आर्टिस्ट हैं वो वर्क कर रहे हैं और राजस्थान इस मामले में पिछड़ता जा रहा है। तो एक तरह से ये राजस्थान जो स्टेट आर्ट एंड कल्चर के लिए फेमस है, तो हमें सोचने की बात है कि क्यों हो रहा है ऐसा।
क्योंकि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। प्रोफेशनल डिग्री पढ़ा पढ़ाने के लिए नॉन प्रोफेशनल लोग आए आ, आ ही नहीं सकते। सबसे मेन तो आ ही नहीं सकते। और वो आए कैसे? ठीक है, कुछ गलतियाँ हैं, सिस्टम की गलतियाँ हैं, बट अब हमारी एक ही मांग है, हम लोग इन बच्चों को पूरा समर्थन दे रहे हैं। जितने भी एल्यूमिनियाई हैं, वरिष्ठ चित्रकार हैं, वो सबका समर्थन है इनको।
हमें बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सीनियर आर्टिस्ट और जो एलुमनाइज हैं वो हमारे साथ हैं। और जहाँ तक बात है, जब तक हमारे लिए अच्छे टीचर्स नियुक्त नहीं हो जाते, हम लोग यहाँ डटे रहेंगे। हम लोग ये धरना बिल्कुल भी बंद नहीं करेंगे। हमारा शांतिपूर्ण प्रदर्शन जो चल रहा है, हम लोग उसे चलने देंगे।
अब इन स्टूडेंट्स की केवल दो ही तो डिमांड है कि इनको चाहिए आर्टिस्टिक माहौल और एक इनको चाहिए क्वालिफाइड फैकल्टीज।
दुर्भाग्य से या कई कारणों से बहुत सारे हमारे यहाँ के रेगुलर जो व्याख्याता थे सब रिटायर हो गए और उन रिटायर्ड पदों को ऐसे लोगों से भरा गया जिनका इस सब इस विषय से, इस संस्थान के डिसिप्लिन से कोई लेना देना नहीं है। न वो प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं, न प्रोफेशनल आर्ट डिग्री लिया है। तो इसलिए इन इन विद्यार्थियों को ये आंदोलन करना पड़ा।
फाइनली ये जानना चाहते हैं कि एक्चुअली जो माहौल बिगड़ चुका है, अब समाधान के तौर पे आप क्या सोचते हैं, क्या होना चाहिए?
मेरा मानना यह है कि माहौल कोई बिगड़ा हुआ नहीं है, माहौल को बनाया जाता है और माहौल को बनाने में निदेशालय का कोई इंटरेस्ट रहा नहीं, इसलिए ये स्थिति आई है। विद्यार्थी बहुत जेन्युइन मांग रख रहे हैं कि जो इस डिसिप्लिन से पढ़ा हुआ है या जो प्रोफेशनल आर्टिस्ट है, जिसका नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे या स्टेट लेवल पे भी बड़ा नाम हो, एटलीस्ट वो तो कम से कम हमें पढ़ाने पढ़ाएं, तो उसमें कोई गलत मांग नहीं है। भारी भरकम तनख्वाहें ले दे करके ऐसे स्टाफ को इस स्कूल ऑफ आर्ट पे थोपा गया है जिनका इस स्कूल ऑफ आर्ट के किसी भी बेसिक डिसिप्लिन से कोई लेना देना नहीं है। क्या राज्य सरकार का या हमारी हमारा पैसे का दुरुपयोग नहीं है? विद्यार्थी केवल छोटी सी चीज़ चाह रहे हैं कि उनको एक प्रोफेशनल फैकल्टी दी जाए जो मेडिकल में या इंजीनियरिंग में या और जो जितने भी टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं उन सब में आप देते हैं, तो हमारे हमें इससे अलग क्यों किया जा रहा है?
वन मोर थिंग, एक और इनकी डिमांड है कि इनके पास बहुत अच्छी बिल्डिंग हुआ करती थी पुरातन समय की, उसे रेनोवेशन के नाम पे ले लिया गया, तो आप क्या कहते हैं, वो वापस मिलना चाहिए ना?
ये तो उनका अधिकार है, न केवल उनका अधिकार है, जयपुर के और राजस्थान के हर नागरिक का ये अधिकार है कि वो अपनी धरोहर को संजोए। जैसे बिल्डिंग इतनी धरोहर हमारी धरोहर है, वैसे ही ये स्कूल ऑफ आर्ट भी राजस्थान की धरोहर है जो अठारह सौ सत्तावन में स्थापित हुई है। ऐसी कोई भी संस्था आज तक राजस्थान में कार्यरत नहीं है। तो सबको एक सिरमौर संस्था है और उसको बचाना या उसको यथास्थान स्थापित करना या उसको प्रॉपर फैकल्टी देना राज्य सरकार का दायित्व बनता है।
बिल्कुल सही कहा आपने। तो अब हमने देखा कि राजा महाराजाओं के समय से कला को और कलाकारों को संरक्षण मिलता रहा है, तो आज ये वर्तमान सरकार इतनी निष्ठुर क्यों हो रही है, क्यों नहीं इन बच्चों की सुनवाई हो रही है, कब होगी? और ये आ, हम सोचते हैं संवेदनशील सरकार है इस समय, तो हम उनसे ये आशा करते हैं कि वो बहुत जल्दी इसका कंस्ट्रक्टिव कोई समाधान लेकर के आएंगे।